हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 9i phone में अगर आप लोगों का incoming call आ रहा है लेकिन यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, रिंग हो रहा है लेकिन यहाँ पर शो आप लोगों को कोई भी देखने को नहीं मिल रहा है कि कॉल आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस ऐप्स का, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ ऐप्स, इस पर क्लिक कर देना है। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं मैनेज ऐप्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस फ़ोन सर्विसेज का, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इस फ़ोन सर्विसेज पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक ऐप परमिशन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर से अगर आप लोगों ने परमिशन नहीं दिया है, यहाँ पर not allowed लिखा है, अगर यहाँ पर से नहीं दिया है तो यहाँ पर से आप लोग क्लिक करके अपने परमिशन को अलाउ कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर माइक्रो माइक्रोफोन का परमिशन जो है देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने सभी का परमिशन यहाँ पर दे के रखा है, तो आपको जो है यहाँ पर सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है नोटिफिकेशन का, देख सकते हैं नोटिफिकेशन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। और अगर आपके फ़ोन में इन सब नोटिफिकेशन जो है यहाँ पर से ऑफ है, तब भी जो है आप लोगों को कॉल not showing problem देखने को मिल जाएगा। कॉल आएगा लेकिन यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो नोटिफिकेशन को यहाँ पर से अभी सभी नोटिफिकेशन को जो है ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपका जो ये प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद भी सॉल्व नहीं हो रहेगा इस तो आप लोगों को क्या करना है, नीचे देख सकते हैं क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना। इससे क्या होगा इस फ़ोन का जो भी सेटिंग्स आप लोगों ने किया था जिससे करने से कॉल शो नहीं हो रहा था, तो सब यहाँ पर रीसेट हो जाएगा। उसके बाद फोर स्टॉप पे क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। ये करने से आप लोगों का हंड्रेड परसेंट ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस अपने Redmi 9i phone में। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।